दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से maitri boutique में। आज आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल यूनिक Neck डिज़ाइन लेकर आए हैं। पूरा ट्यूटोरियल इसका करेंगे बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर हमने ये जो नेक बनाएंगे एक चोली कट कुर्ती के लिए है, तो ये हमने एक चोली ली हुई है। इस पर हम जो नेक बनाएंगे तो सबसे पहले अपने नेक के लिए कटिंग करेंगे। नेक की कटिंग के लिए हम यूज़ करने वाले हैं फ्यूज़ पेपर का। आप चाहें तो बुकरम या कैनवास का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको इस तरह से आपको डबल फोल्ड करके रख लेना है। एक बार इसकी मार्किंग आप ध्यान से देख लीजिए। ऊपर से इसकी चौड़ाई लेंगे हम 2.5 इंच, आधा इंच और लेंगे जिसमें हमारी पट्टी आ जाएगी। इसके बाद 1.5 लेंगे हमारे डिज़ाइन के लिए, बीच में जो हम फिल करेंगे वन इस तरह से, और 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे अपनी कटिंग के लिए। तो इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए यहाँ पर। अब बात करते हैं इसकी गहराई की, तो गहराई हमने यहाँ पर रखी हुई है 6.5 इंचेस। इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए और नीचे से भी 1 इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए। यहाँ पर भी कॉर्नर से मार्क करेंगे 1.5 इंच पर इसकी शेप डालने के लिए। अब यहाँ से इसकी शेप इजीली आप डाल सकते हैं, तो इसलिए फ्री हैंड से इस तरह से मार्किंग कर दीजिए और यहाँ पर भी 1 इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए अपनी कटिंग के लिए। तो इस तरह से एक बेहतरीन शेप आप डाल लीजिएगा। इसके बाद बाहर से और अंदर से जहाँ से भी आपने मार्किंग की है यहाँ से अच्छे से कट कर लीजिए। इस पूरी वीडियो में मैंने एक भी स्टेप मिस नहीं किया है, इसलिए आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप इसको आराम से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिए नेक तैयार हो चुका है। अब एक इस तरह से हम अपना फैब्रिक लेंगे और जो ये साइन वाली साइड है देखिए चमकदार, उसको नीचे की तरफ रखेंगे। अब इसके ऊपर आयन कर देंगे, तो आयन करने से कुछ इस तरह से अच्छे से पेस्ट हो जाएगा। आधा इंच हमने बाहर से इसको कट कर लिया है। तो अब इसको इस तरह से आपको फोल्ड करना है। फोल्ड करते टाइम हम इसमें बड़े पैर वाली सिलाई का यूज़ करेंगे। इस तरह से आप कोई भी शेप बना सकते हो गले की। गला बनाने का तरीका आप इसमें देख सकते हो, बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसको हम बनाएंगे। अब इसको फोल्ड करके बीच में कट कर दीजिए, ये सेंटर के लिए है। और एक बार दूसरी तरफ से फोल्ड करके नाखून की मदद से इसको प्रेस कर देंगे, जिससे हमारा सेंटर का मार्किंग हो जाएगी। तो इस तरह से ये आपका तैयार हो जाएगा। अपनी कुर्ती में भी जो हमने सेंटर की मार्किंग थी वो कर ली है। अब इसको इस तरह से रख के बीच में एक सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद ये फिक्स हो गया है यहाँ पर। अब जो अंदर अपनी शेप वाली सिलाई है वो लगाएंगे। शेप वाली सिलाई लगाते टाइम ये ध्यान रखें, या तो आपको जो सिलाई है वो अपनी फ्यूज़ पेपर के ऊपर से करें या फिर नीचे से, कहीं से ऊपर या कहीं नीचे से ना करें, इससे आपकी शेप ख़राब हो सकती है। तो इस तरह से अब अंदर से आपको कट कर लेना है लगभग टू पॉइंट्स का मार्जिन छोड़ते हुए। कट करने के बाद इसमें इस तरह से कट लगाना ना भूलें, क्योंकि यही है जिनकी वजह से हमारी शेप बिल्कुल परफेक्ट निकल कर आती है। आप देखिए, इसको इस तरह से रख के नाखून की मदद से प्रेस कर लीजिए। ये एक टिप्स है आपके लिए। इस तरह से जब आप प्रेस करते हो नाखून की मदद से तो ये बिल्कुल परफेक्ट शेप आपकी निकल कर आएगी। अब देखिए, इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक बड़े पैर वाली सिलाई लगा देंगे, क्योंकि जैसे ही हम तुरपाई करेंगे तो इसको निकाल देंगे। तो देखिए कितनी अच्छी शेप अपने आप ही इसमें बन रही है। तो कोई भी नेक आप बनाएं तो वो इसी तरह से बनाएं, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा और फिनिशिंग भी आपकी बेहतरीन आएगी। फ्रेंड्स, इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगी, काफ़ी जो नए नए ड्रेसेस हैं उनके ट्यूटोरियल मिलेंगे। तो एक बार हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो एक बार विजिट कर लीजिए, काफ़ी कुछ आपको यहाँ से सीखने को मिलेगा। देखिए, हमने नेक को बना दिया है, अच्छे से प्रेस कर लिया है, कितनी बेहतरीन फिनिशिंग इसमें आ गई है। अब जो नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा, इस तरह से कोई न्यूज़पेपर या फिर एक पेपर लेंगे, उसके ऊपर अपने नेक को इस तरह से रख लीजिए और चौक की मदद से, फिर पेंसिल की मदद से यहाँ पर मार्किंग कर लीजिए। इसके साथ साथ ये रफली मार्किंग कर लेंगे ताकि हमारा डिज़ाइन इसमें अच्छे से सेट हो जाए। इसको हटा दीजिए। अब आपको यहाँ पर मार्किंग करनी है टू इंच में, क्योंकि 1.5 हमने डिज़ाइन के लिए लिया था और आधा इंच लिया था हमने स्ट्रिप्स के लिए, तो टोटल टू इंच हमने यहाँ पर ले लिया है। तो ये रफली सी मार्किंग हम कर लेंगे तो हमारा जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार होगा और वो अच्छे से फिक्स भी हो जाएगा। बाकी आपकी चॉइस है, आप ये कोई भी गैप है या फिर इसकी लंबाई है वो अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, बड़ी या छोटी कितनी भी। तरीका हम आपको अच्छे से बता देंगे। तो ये देखिए, अच्छे से शेप डाल दीजिए। ये शेप हमारी डल चुकी है। अब इस तरह से एक पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई है लगभग दो इंच। इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करें, फिर दूसरी साइड से फोल्ड करें और फिर इस तरह से फोल्ड करें। अब इस पर से सिलाई लगा देंगे। सेम वैसे ही जैसे हम अपनी सलवार के लिए नाड़ा बनाते हैं उस तरह से ये पट्टी आपको बना देनी है, स्ट्रिप्स आपको बना लेनी है और इन स्ट्रिप्स की मदद से ही हम एक बहुत ही सुंदर सा Neck डिज़ाइन बना देंगे। तो यहाँ पर हमने ये एक स्ट्रिप तैयार की है, ऐसे ही मैं दूसरी वाली भी करूँगी। अब इसको हमें कट करना है छोटे छोटे पोर्शन में। तो यहाँ पर हम थ्री इंच का एक पोर्शन कट करेंगे।
सभी पोर्शन हमें इसी तरह से सेम साइज़ के कट कर लेने हैं। आठ से नौ हमारे पीसेस इसमें बन गए हैं। इतने ही पीसेस हमें और बना लेने हैं, आठ से नौ, करीबन सत्रह से अठारह ये हमारे यूज हो जाएँगे। तो ये देखिए दोनों ही तरह के हमने इसमें बना लिए हैं। अब एक डोरी है जो हमने रेडी की हुई है। डोरी बनाने का वीडियो आप हमारा देख सकते हो, मैंने अपलोड किया हुआ है। इस डोरी को भी हमें इस तरह से थ्री इंच के पीसेस में कट कर लेना है। अब सबसे पहले जो हमने स्ट्रिप्स कट की थी उसका यूज़ करेंगे। यहाँ सबसे ऊपर एक स्ट्रिप लगाना ना भूलें। सबसे पहले लगभग सभी डिज़ाइंस में एक स्ट्रिप डालनी होती है इस तरह के डिज़ाइंस में। इसको यहाँ पर लगा लीजिए और जो बाहर वाली सिलाई है वो सबसे पहले लगानी है। अब देखिए इन स्ट्रिप्स को उठाएँगे, बीच में से इस तरह से फोल्ड करेंगे तो इस तरह से ये एक ट्रायंगल टाइप बन जाएगा। यहाँ से स्टिच कर देंगे। अब सेम दूसरे वाला बनाएँगे, इसी तरह से बीच में से फोल्ड कर देंगे, इसके साथ लगाएँगे और इसके सिलाई लगा देंगे। ध्यान रखिए जो मार्किंग हमने की हुई है बाहर से, उसके ऊपर हमारा ये जो डिज़ाइन है वो अच्छे से कवर होनी चाहिए। ये मार्किंग थोड़ा बाहर की तरफ ही रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जब हम सेट करेंगे तो ये कहीं से भी ऐसा ना हो कि ये डिज़ाइन आपका बाहर की तरफ निकल कर आ जाए। इसलिए इनको लगाते टाइम ये बात का ध्यान ज़रूर रखें, इनमें प्रॉपर स्पेसिंग होनी चाहिए। तो इस तरह से हम इन सभी को अच्छे से लगा देंगे। और यहाँ पर भी सबसे एंड में ये सीधी स्ट्रिप एक ज़रूर लगाएँ। तो इस तरह से हमने अपने हाफ डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब जो डोरी वाले डिज़ाइन है वो करेंगे। तो देखिए इन दोनों के बीच में इस तरह से एक डोरी हमने लगाई, फिर इनके बीच में इस तरह से सभी के बीच में एक एक इस तरह से डोरी लगा देंगे। देखिए सभी के आपने पहले ही काउंट करके अच्छे से डोरी कट कर लें। अब एक एक करके हम इनको बीचे बीच लगाते जाएँगे। इस बात का ध्यान रखें, इनको थोड़ा बिल्कुल सीधा नहीं लगाना, ये आपके जो ऊपर वाली शेप है उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए, यानी कि आपकी शेप की तरफ ये घूमनी चाहिए। देखिए इस तरह से यहाँ पर देखिए बिल्कुल सीधी लग जाएगी, थोड़ा टिल्ट रहेंगी ये जब भी आप इसमें शेप में डालेंगे, क्योंकि बिल्कुल सीधा लगाएँगे तो फिर सेट नहीं होंगी। तो अपनी शेप के अकॉर्डिंग इनको लगाएँ। देखिए यहाँ पर भी घुमाव है तो ये टिल्ट है ऊपर से। इस तरह से हमने इन सभी को लगा देना है। तो ये लास्ट है। तो इस तरह से देखिए इतना डिज़ाइन हमने कंप्लीट कर दिया है। अब बात करते हैं इन डोरियों को यहाँ से अटैच करने की। तो यहाँ से इन सभी को फिक्स कर लेना है हमें पहले ही सिलाई लगाकर। जो स्ट्रिप है हम बाद में इसके साथ ज्वाइन करेंगे, उरेब पट्टी वाली स्ट्रिप।
देखिए गैप हो सके तो सब में लगभग सेम रखें, बिल्कुल सेम हो सकता ना भी रहे, लेकिन कोशिश करें सब में जो गैप है वो अच्छे से रह जाए, ठीक। ये देखिए कितना बेहतरीन हमारा नेक यहाँ बनकर तैयार हो रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। अब यहाँ से देखिए एक्स्ट्रा को कट कर लीजिए, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा इसमें छोड़ दीजिए, क्योंकि हमें अगर ज़्यादा रखेंगे तो पट्टी जो हम लगाने वाले हैं उसे लगाने में दिक्कत आएगी। अभी के लिए इसको कट कर देते हैं, बाद में वो एक्स्ट्रा होगा तो फिर से हम इसको कट कर देंगे। देखिए इतना तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर आपको इस तरह से लगा देना है। देखिए मार्किंग के कारण इसमें ये बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो गया है, इसलिए हमें पहले ही मार्किंग करनी होती है। अब इसमें बिल्कुल कॉर्नर से सिलाई लगाएंगे और ये सिलाई आप निकालेंगे नहीं, ये लगी रहेगी, इसलिए पूरी फिनिशिंग के साथ लगाएं। डिज़ाइन आपका बाहर की तरफ नहीं निकल कर आना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। सभी स्ट्रिप अच्छे से हमारी दब जानी चाहिए। तो ये अपनी सिलाई बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगाएं, ये आपकी अच्छे से शो होगी तो अच्छी फिनिशिंग नज़र आएगी। देखिए इस तरह से आगे और पीछे से ये हो गया है। अब एक उरेपट निकालेंगे तो उरेपट देखिए इस तरह से बिल्कुल तिरछी आपको लेनी होती है। कई बार हमें कम कपड़े की वजह से कम तिरछा लेते हैं, इस वजह से अच्छे से अपना गला जो है फोल्ड नहीं हो पाता है। तो ये गलती ना करें, बिल्कुल तिरछी पट्टी ये अच्छे से लें, सीधी पट्टी तो आप इसमें ना ही लें। ये पट्टी जो हमने ली है इसकी यहाँ पर चौड़ाई लगभग डेढ़ से 1.75 तक ले लेंगे इसको। अब इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ ऊपर लगा देंगे और सभी जो ये हमारी डोरियाँ थी ये अच्छे से दब जानी चाहिए इस पट्टी के साथ साथ। इस तरह से ये उरेब पट्टी है तो ये ईज़िली घूम जाएगी और बहुत ही अच्छा ये नेक बनकर तैयार होगा। और अगर आप इसकी जगह कोई और डिज़ाइन फिल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसमें कोई सिंपल डिज़ाइन, सीधे स्ट्रिप्स वाला, इस तरह के काफ़ी डिज़ाइन हैं सिंपल वाले, वो भी इसमें फिल कर सकते हो। मैंने बस आपको इसमें तरीका बताया कि इस तरह के नेक आपको कैसे बनाने होते हैं और साथ में जो बीच वाली उरे पट्टी वाला पोर्शन है वो सबकी डाउट होता है कि ये कैसे लगाया जाता है, तो ये आप ईज़िली आज सीख जाएंगे। अब जो हमारा पेपर है इसको अच्छे से रिमूव कर दीजिए, बिल्कुल ईजिली अब रिमूव हो जाएगा। जहाँ से भी स्टिच लगाए हैं वहाँ से बहुत ईजिली इसको निकाल लेंगे। पूरे क्लिप को क्लीन करने के बाद हमारे पास इस तरह से नेक निकल कर आ गया है। अब देखिए जो अंदर वाला पोर्शन है इसमें कुछ ये एक्स्ट्रा मुझे लग रहे हैं, क्योंकि जैसे ही मैं इसमें उरे पट्टी को मोड़ूंगी तो ये बाहर की तरफ शो होने लगेंगे, तो इसलिए इनको कट कर देते हैं। अब इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे।
इसकी बिल्कुल किनारे के साथ साथ सिलाई लगा देंगे। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है फ्रेंड्स आपको एक एक स्टेप बताने की, कोई भी मिस नहीं किया है। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा काम पसंद आए, वीडियो पसंद आए। इसलिए पसंद आए तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है अपनी नई वीडियो के लिए। तो कॉर्नर से लगाएंगे तो अच्छी फिनिशिंग इसमें आ जाएगी। पूरे में आपको सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए ये फाइनली हमने लास्ट वाली स्टिचिंग भी डाल दी है। अब ये नेक हमारा बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये। अच्छी फिनिशिंग के साथ इसने हमने तैयार कर लिया है। साथ में जो बड़ी सिलाई है इसको निकाल देंगे जब हम इसमें तुरपाई डालेंगे। बहुत ही प्यारा लग रहा है ये टॉप के लिए या फिर सूट के लिए, किसी के लिए भी इसको ट्राई कीजिए। आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.